दोस्तों, आपके फेवरेट शो उड़ारियां में आगे कहानी इंटरेस्टिंग होती जा रही है। क्या कुछ नजर आ रहा है, चलिए बात करते हैं। क्या है Jasmine की नई चाल। नमस्कार, आप देख रहे हैं bollywood spy. दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, आपके फेवरेट शो उड़ारियां में काफी उठापटक चल रही है। जहां दोस्तों हमने एपिसोड में देखा कि किस तरीके से fateh ने बूजो और Tejo के ऊपर सवाल तो उठाए, लेकिन इतने दिनों से गायब चल रही fateh की सिस्टर यानी कि सिमरन आ जाती है और सिमरन सच्चाई सामने लाती है और कहती है कि बूजो और Tejo भाई बहन की तरह हैं। वहीं दोस्तों आपको बता दें कि ये सुनकर जहां fateh को गिल्ट तो महसूस होता है, वहीं दोस्तों अब प्रोमो में तो कुछ और ही नजर आ रहा है। दोस्तों प्रोमो में नजर आ रहा है कि fateh घर वालों के सामने कहता है कि अब से एकेडमी का काम Tejo नहीं Jasmine संभालेगी। और ये सुनकर घर वाले हैरान हो जाते हैं कि आखिर ये fateh क्या बोल रहा है। दोस्तों उसके बाद नजर आ रहा है प्रोमो में कि Tejo को इस बात का अंदाज़ा नहीं है और वो एकेडमी का ताला खोलने जाती है तो उसकी चाबी से ताला नहीं खुलता। जहां Jasmine आ जाती है और कहती है कि अब ये ताला तुम्हारी चाबी से नहीं मेरी इस चाबी से खुलेगा, क्योंकि अब से एकेडमी के काम मैं देखूंगी। इस पर दोस्तों Tejo कहती है कि क्या ये बात fateh को मालूम है, तो इस पर फिर से Jasmine जो है कहीं ना कहीं टॉन्ट मारते हुए कहती है कि हाँ, हम दोनों ने ही मिलकर ये फैसला लिया है कि आगे एकेडमी के काम मैं देखूंगी। दोस्तों हम सभी जानते हैं कि fateh की एकेडमी के लिए Tejo ने कितनी मेहनत की है और इस तरीके से fateh का सब कुछ Jasmine के हाथों में थमा देना वाकई देखकर बड़ा अजीब लगता है और Tejo के लिए काफ़ी बुरा लगता है। अब देखना ये होगा दोस्तों कि जिस तरीके से हमने देखा कि Jasmine ने जब कमरा छीनने की कोशिश की थी तब Jasmine को मुंह की खानी पड़ी थी। अब देखना होगा कि जब Jasmine एकेडमी छीनना चाहती है, ऐसे में Tejo Jasmine को किस तरीके से करारा जवाब देगी, आखिर किस तरीके से फिर से Jasmine को मुंह की खानी पड़ेगी। दोस्तों ये देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। आपको क्या लगता है दोस्तों, ऐसे में Tejo को क्या करना चाहिए, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अभी के लिए इतना ही, देखते रहिए bollywood spy.